मुस्कान अपने कमरे की खिड़की पर खड़ी होकर बाहर छिटकी हुई चांदनी का आनंद ले रही थी। तभी मुख्य द्वार के खुलने की आवाज़ आई। उसने खिड़की से झाँक कर देखा तो उसकी विधवा ननद पारो नदी पर नहाने के लिए जा रही थी। मुस्कान का मन उसके प्रति घृणा से भर उठा और वह सोचने लगी, कैसी औरत है ये? एक महीने पहले ही इसके पति का स्वर्गवास हुआ है और देखो मायके आने के बाद कैसे मुँह उठाकर रोज रात को नदी पर नहाने के लिए चली जाती है। उसके मन में कभी कभी शक उत्पन्न होता था कि कहीं पहले से ही पारो का गाँव में कोई चक्कर तो नहीं चल रहा था और अब पति के गुजरते ही वह रोज रात को उससे मिलने के लिए बाहर जाती हो। खैर, उसे भी इन सबसे क्या करना था? वैसे भी वह माँ बनने वाली थी और अभी वह अपना सारा ध्यान अपने आने वाले बच्चे पर केंद्रित कर रही थी। लेकिन जब से उसकी ननद मायके में रहने के लिए आई थी, तब से वह थोड़ी अनमनी सी रहती थी, क्योंकि उसकी ननद उसे जब देखो तब अजीब सी नज़रों से घूरती रहती थी। मुस्कान को लगता था कि कहीं विधवा ननद उसकी सुखद गृहस्थी को देखकर उसे नज़र न लगा दे, इसलिए वह उससे ज़्यादा बातचीत नहीं करती थी और ना ही उसके किसी मामले में दखल देती थी। पारो सुबह सवेरे उठकर घर की साफ़ सफ़ाई कर देती थी। और आजकल मुस्कान को उल्टियाँ कुछ ज़्यादा हो रही थी तो रसोई का काम भी पारो ही करती थी। पारो ने सब कुछ संभाल रखा था। खाना बनने के बाद मुस्कान खुद ही रसोई में जाती थी और अपने खाने की थाली लगाकर चुपचाप अपने कमरे में आकर खाना खा लेती थी। लेकिन वह पारो से ज़्यादा बात नहीं करती थी। पारो भी बस अपने आप में ही गुम रहती थी और हर तरह से घर के कामों में सहयोग करने की कोशिश करती थी, क्योंकि उसे खुद लगता था कि विधवा होने के बाद वह मायके आई है तो पता नहीं भैया भाभी और माँ को उसका मायके में रहना पसंद आए या ना आए। पारो के पिताजी उसके बहुत करीब थे, लेकिन अफसोस कि अब वो इस दुनिया में नहीं थे। पारो की भाभी उसे कुछ खास पसंद नहीं करती थी, वह बस अपने बेटे नयन से ही ज़्यादा प्यार करती थी। इसलिए पारो को मायके में रहने का ज़्यादा मन तो नहीं था, लेकिन परिस्थिति कुछ ऐसी हो गई थी कि मजबूरन उसे मायके में रहना पड़ रहा था। उसका ससुराल भी बहुत गरीब था। पति के गुजरने के बाद सास ससुर ने उससे मुँह फेर लिया था और जेठ जेठानी उसे साथ रखने को तैयार नहीं थे, इसलिए मजबूरन पारो को मायके में आकर रहना पड़ रहा था। मायके में वैसे तो किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसे ऐसा लगता था जैसे भैया भाभी और माँ को उसका वहाँ रहना पसंद नहीं है। इधर मुस्कान पारो से घुलने मिलने की कोशिश भी नहीं कर रही थी। बचपन से ही पारो को उस नदी से बड़ा लगाव था। वह अपने सुख दुख की सारी बातें उसी नदी से बताया करती थी। उसका बचपन उसी नदी के पानी में खेलते हुए बीता था, इसलिए अभी भी दिन भर के तनाव को दूर करने के लिए वह उसी नदी में रात को जाकर नहाया करती थी। दिन में वह नदी किनारे इसलिए नहीं जाती थी क्योंकि दिन में बहुत सारे लोग उधर से होकर गुजरते थे तो उसे सकुचाहट सी महसूस होती थी। लेकिन रात के एकांत में जब उधर कोई भी नहीं आता था तो वह अपनी प्यारी नदी से मिलने के लिए चली जाया करती थी। लेकिन मुस्कान या बाकी घर वाले इस बात को समझ नहीं पाते थे। इधर कुछ दिनों से मुस्कान यह महसूस कर रही थी कि जैसे ही उसकी ननद नदी पर नहाने के लिए जाती थी, वैसे ही उसका पति भी कमरे से गायब हो जाता था। पूछताछ करने के बावजूद भी वह कोई सटीक उत्तर नहीं दे पाता था। धीरे धीरे मुस्कान को संदेह होता चला गया, क्योंकि जब पारो वापस आती थी उसके थोड़ी देर पहले ही वह वापस लौटता था।
एक दिन बातों ही बातों में मुस्कान ने अपनी सास से भी यह बात बताई। तो उसकी सास कहने लगी, अरे, मेरा बेटा क्या तेरा गुलाम है जो तुझसे पूछ कर कहीं जाएगा और पारो को जहाँ जाना हो जाए, मुझे उससे कोई मतलब ही नहीं है। एक तो मुस्कान वैसे ही प्रेग्नेंट थी तो उसे तरह तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। ऊपर से यह सारी बातें उसके दिमाग में खलबली मचाने के लिए काफ़ी थी। वह अपने मन को समझा नहीं पा रही थी, इसलिए उसने तय किया कि अगली बार जब भी उसका पति रात को गायब होगा, वह छिप कर उसका पीछा करेगी। वह चौकन्नी होकर उस पर नज़र रख रही थी, लेकिन उसका पति रात को कब चुपके से बाहर निकल जाता था, उसे पता ही नहीं चलता था। मगर एक रात उसने पारो के पीछे अपने पति को भी निकलते हुए देख लिया। उसने अपने बदन पर एक शॉल लपेटा और एक टॉर्च लेकर हिम्मत के साथ घर से बाहर निकल गई। उसकी सास तो शाम को ही खाना खाकर अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती थी। घर में क्या चल रहा है, क्या नहीं, इस बात से उन्हें कोई मतलब ही नहीं था। मुस्कान धड़कते दिल के साथ अपने पति का पीछा कर रही थी। वो ये देखकर हैरान रह गई कि उसकी ननद तो नदी की ओर चली गई, लेकिन उसका पति दूसरी दिशा की ओर जाने लगा। चलते चलते वह गाँव की सीमा से बाहर निकल गया। आज तो मुस्कान ने तय कर लिया था कि वह पता लगा कर रहेगी कि उसका पति रात को क्या करने के लिए बाहर निकलता है। उसने देखा कि उसका पति जंगल के बाहर बनी झोपड़ी के भीतर गया और उसके बाद एक पोटली में कुछ लेकर बाहर निकला। मुस्कान एक पेड़ के पीछे खड़ी होकर सब कुछ देख रही थी। रात का अंधकार डरावना होता जा रहा था। आसपास जंगली जानवरों के बोलने की आवाज़ें आ रही थी। अंधेरे में कभी कोई कीड़ा भी चमक रहा था तो ऐसा लग रहा था मानो किसी की दो आँखें उसे घूर रही हो। मुस्कान कभी भी ऐसे माहौल में अकेले बाहर नहीं निकली थी, लेकिन आज पति की हरकतों के कारण उसे इन सब हालातों का सामना भी करना पड़ रहा था। नयन तेज़ी से चलते हुए वापस लौट रहा था। मुस्कान भी उसके पीछे पीछे थी। अब नयन नदी के किनारे वाले रास्ते की ओर चला गया। वहाँ जाकर उसने अपनी बहन के कपड़ों में पता नहीं क्या किया और वहाँ से उल्टे पैर भाग खड़ा हुआ। अब मुस्कान असमंजस में पड़ गई कि वह अपनी ननद के पास जाए या अपने पति का पीछा करे। तभी अचानक से उसकी ननद के ज़ोर से चीखने की आवाज़ आई। मुस्कान डर गई। उसने गौर से देखा तो एक सांप वहाँ से भागते हुए जा रहा था। उसकी ननद चिल्लाते हुए कहने लगी, कोई मेरी मदद करो, कोई है, मुझे सांप ने काट लिया है। इतना कहते कहते उसकी आवाज़ मध्यम पड़ने लगी। अब तो डर के मारे मुस्कान के हाथ पैर फूलने लगे। दूर दूर तक कोई भी मदद करने वाला नज़र नहीं आ रहा था। वो दौड़कर पारो के पास पहुँची। उसने देखा कि पारो के पैर में सांप ने काट लिया है। उसने जल्दी से एक कपड़ा लेकर मुस्कान के पैर को कसकर बाँध दिया और मदद के लिए किसी को बुलाने के लिए गाँव की ओर भागी। गाँव के वैद्य जी का पता उसे मालूम था। उसने वैद्य जी का दरवाज़ा खटखटाया। वैद्य जी की पत्नी ने दरवाज़ा खोला तो उसने घबराई हुई सी आवाज़ में सारी बातें उन्हें बताई। वैद्य जी की पत्नी तुरंत ही वैद्य जी को बुला कर ले आई। वैद्य जी ने अपनी साइकिल उठाई और अपना झोला लेकर नदी की ओर तेज गति से साइकिल दौड़ाते हुए चल पड़े। पीछे पीछे मुस्कान, वैद्य जी की पत्नी और आस पड़ोस के कुछ लोग उनके साथ हो लिए। कुछ लोग मुस्कान के घर पर उसके पति और माँ को भी खबर देने के लिए भागे। वैद्य जी फुर्ती से उस स्थान पर पहुँच गए थे। गाँव वालों की मदद से उन्होंने पारो को एक साफ़ सुथरी जगह पर लिटाया और उपचार शुरू कर दिया। आखिरकार एक घंटे की अथक मेहनत के बाद पारो ने अपनी आँखें खोल दी।
मुस्कान चिंतित सी उसके सामने खड़ी थी। पारो ने बेहोश होने से पहले देख लिया था कि मुस्कान उसकी ओर दौड़ती चली आ रही है। उसने अपनी भाभी के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, भाभी, आज आप समय से ना आई होती तो शायद मैं अकेले तड़प तड़प कर मर गई होती। फिर उसने वैद्य जी को हाथ जोड़ते हुए कहा, वैद्य जी, धन्यवाद आपका जो आपने मेरी जान बचाई। वैद्य जी ने कहा, बिटिया, यह तो मेरा काम है, लेकिन तुम्हें तो सावधान रहना चाहिए था ना। तुम तो इसी गाँव में पली बड़ी हो, क्या तुम्हें पता नहीं कि नदी के किनारे कितने सांप घूमते रहते हैं? पारो ने धीरे से कहा, वैद्य जी, मैं तो सावधान ही थी, पता नहीं वो सांप अचानक से वहाँ कैसे आ गया। दूर दूर तो कहीं कोई झाड़ी भी नहीं थी। उसी भीड़ में नयन और उसकी माँ भी चिंतित से खड़े थे। नयन के चेहरे को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि यह सारा किया धरा उसका ही है। मुस्कान चुप नहीं रह पाई क्योंकि नयन भले ही उसका पति क्यों ना हो, लेकिन वह उसे ऐसा पाप करते हुए देखकर सहन नहीं कर पा रही थी। उसने सभी के सामने कह दिया कि वह सांप वहाँ पर पहले से नहीं था, बल्कि वह सांप वहाँ पर लाया गया था। यह सुनकर सभी स्तब्ध होकर मुस्कान के चेहरे की ओर देखने लगे। नयन के चेहरे के रंग ही बदलने लगे। वह हकलाते हुए कहने लगा, तुम अभी तक यहीं खड़ी हो, जाओ, घर जाओ, ऐसी हालत में तुम्हें आराम की ज़रूरत है। तुम यह सब मत देखो, इससे हमारे आने वाले बच्चे पर बुरा असर पड़ेगा। अब चुपचाप घर पर जाकर आराम करो, मैं थोड़ी देर में पारो को लेकर घर आ जाऊँगा। मुस्कान ने व्यंग से कहा कि आज मैंने जो देख लिया है, उससे पता नहीं मेरे आने वाले बच्चे पर क्या असर पड़ेगा, लेकिन चुप रहकर मैं अपनी अंतरात्मा को रोज रोज घुटते हुए नहीं देख सकती। फिर वह गाँव वालों की ओर देखते हुए बोली कि इस आदमी ने ही सांप लाकर पारो के कपड़े में छुपाया था और इस बात की मैं चश्मदीद गवाह हूँ। यह सुनते ही सभी लोग हैरानी से नयन की ओर देखने लगे। नयन गुस्से में चीखते हुए बोला, यह झूठ बोल रही है, मैं अपनी बहन के साथ ऐसा क्यों करूँगा? लेकिन मुस्कान अपनी बात पर अड़ गई और कहने लगी कि यह इंसान जंगल के किनारे बने हुए झोपड़ी में से ही किसी से सांप लेकर आया था, आप लोग उससे पूछताछ करिए। अब तो नयन घबरा गया और वहाँ से भागने की कोशिश करने लगा, लेकिन गाँव वालों ने मिलकर उसे पकड़ लिया। तब तक यह खबर गाँव के मुखिया के पास भी पहुँच गई थी। मुखिया जी ने अपने आदमियों को भिजवा कर गाँव के बाहर से उस आदमी को बुलवा लिया। वह एक सपेरा था और उसने बताया कि नयन ने उससे एक सांप लिया था और उसने उसे झूठ बोला था कि वह भी एक सपेरा है और सांप का खेल दिखाना चाहता है। मुखिया जी ने तुरंत ही पुलिस को फोन करके बुला लिया। जब पुलिस ने अपने हिसाब से नयन से पूछताछ की तो वह टूट गया और कहने लगा कि मेरी बहन की शादी के बाद मुझे लगा था कि यह घर और गांव का खेत सब कुछ मेरा है, लेकिन मेरी बहन विधवा होकर वापस आ जाएगी यह मुझे नहीं पता था। अब मुझे डर लग रहा था कि मुझे मेरी विधवा बहन को भी उसका हिस्सा देना होगा, इसलिए मैं उसे रास्ते से हटाने की योजना बनाने लगा। कई बार मैंने उसे जान से मारने की कोशिश की। हर रात मैं उसका पीछा करता था कि किसी न किसी उपाय से उसकी जान ले लूँ, लेकिन कोई ना कोई मुझे उस ओर जाते हुए देख लेता था और मैं वापस लौटकर चला आता था। लेकिन कल रात में एकदम चौकन्ना था, किसी ने मुझे नहीं देखा था, इसलिए मैं सांप लेकर आया और मैंने इसके कपड़े में वो सांप छुपा दिया। मुझे अच्छे से पता था कि रात को नदी किनारे कोई नहीं जाता है, तो यह कितना भी मदद के लिए चिल्लाए कोई भी इसकी मदद करने के लिए नहीं आएगा और सबको यही लगेगा कि सांप के काटने से इसकी मृत्यु हो गई और मैं साफ साफ बच भी जाऊंगा, फिर सारी संपत्ति भी मुझे मिल जाएगी। लेकिन पता नहीं कैसे मुस्कान ने मुझे देख लिया।
नयन की माँ अवाक थी। वो कहने लगी कि मैं भी अपनी बेटी को ज़्यादा पसंद नहीं करती थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तू संपत्ति के चक्कर में उसकी जान ही लेने की कोशिश करेगा। अरे, पारो ने तो कभी कुछ मांगा ही नहीं, वह इस घर में पड़ी हुई थी, इतना सारा काम कर रही थी। कुछ सालों के बाद हम इसकी दूसरी शादी करवा देते तो यह अपने ससुराल चली जाती। तुझे यह सब करने की क्या ज़रूरत थी? इतना कहकर वह फूट फूट कर रो पड़ी, क्योंकि आज उनका जान से भी ज़्यादा प्यारा बेटा पुलिस की गिरफ्त में था। मुस्कान भी अपने पति का ऐसा रूप देखकर हैरान थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसका पति इतना घटिया अपराध करने के बारे में सोच सकता है। उसे अब अपना पति कहते हुए मुस्कान को शर्म आ रही थी। नयन को उसके किए अपराध की सजा मिली। वह जेल की सलाखों के पीछे अपने किए अपराध की सजा भुगत रहा था। उसकी माँ यह सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसके जेल जाने के बाद महीने भर के अंदर ही उनका स्वर्गवास हो गया। अब घर में केवल मुस्कान और उसकी ननद ही रह गई थी। वक्त की मारी हुई दोनों एक दूसरे के सुख दुख की साथी बन चुकी थी और एक दूसरे की मदद से अपनी ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रही थी। पारो मुस्कान का ध्यान रखती थी। मुस्कान भी पारो के दर्द को अब समझने लगी थी। दोनों ने खेत पर काम करने के लिए दो आदमी रख लिए थे और खेती की आमदनी से ही उनका घर चल रहा था। समय पूरा होने पर मुस्कान ने एक बेटे को जन्म दिया। दोनों मिलकर उस बच्चे की परवरिश में जुट गई। उसका नाम उन लोगों ने प्रकाश रखा। प्रकाश दोनों को ही अपनी माँ समझता था और दोनों को समान भाव से प्रेम करता था। दोनों ने मिलकर बहुत प्यार से उसकी परवरिश की। बड़े होने के बाद प्रकाश नौकरी करने के लिए शहर चला गया। वक्त बीता और जब मुस्कान और पारो की उम्र ढलने लगी, तब प्रकाश उन दोनों को भी अपने साथ ही शहर लेकर चला आया। शहर में ही प्रकाश ने अपने साथ काम करने वाली पायल से शादी कर ली। पायल और प्रकाश दोनों मिलकर अपनी दोनों माओ का ध्यान बड़े अच्छे से रख रहे थे। मुस्कान और पारो दोनों ही ऐसे लायक बेटे और बहू के साथ हँसी खुशी अपने जीवन के दिन काट रही थी। दोस्तों, धन दौलत का लालच बहुत बुरा होता है और यह अपनों को ही अपनों का दुश्मन बना देता है। धन के लालच में इंसान अपनी विवेक और बुद्धि को खो देता है और उसका परिणाम हमेशा खतरनाक ही होता है। वही मुस्कान ने सच्चाई का साथ दिया तो भले ही उसे पति का साथ नहीं मिला, लेकिन उसे ज़िंदगी भर का सुकून मिला और उसके अच्छे कर्मों का फल यह मिला कि उसके बुढ़ापे के दिन वह अपने बेटे बहू के साथ बड़े आराम से गुजार रही थी। तो दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।